हे एवरीवन, आज हम डिस्कस करने वाले हैं शुभ और अशुभ के बारे में। क्या चीज़ शुभ है और क्या चीज़ अशुभ अशुभ है, तो ये हम बात करने वाले हैं। जैसे कौन से दिन को क्या किया जाता है, कौन से दिन को क्या नहीं किया जाता, इनके बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। राजस्थान की कला और संस्कृति में अपने जितने भी जनजातियों में से लेकर जो भी टॉपिक है वो हमने पिछले क्लास में डिस्कस कर लिया है और आज हम इस क्लास में डिस्कस करने वाले हैं शुभ और अशुभ। वैसे इंपॉर्टेंट नहीं है एग्जाम्स के पर्सपेक्टिव से, लेकिन इनमें से कोई क्वेश्चन आता है तो आपका छूट ना जाए, वो राइट हो जाए। एक बार इस वीडियो को देख लीजिएगा, आपको कोई दिक्कत नहीं है। स्टार्ट करते हैं, क्या चीज़ शुभ है और क्या चीज़ अशुभ है। तो मंगलवार के दिन, ठीक है, मंगलवार के दिन ध्यान रखिए मिट्टी नहीं खोदते हैं, मिट्टी नहीं खोदते हैं। ध्यान रखिएगा, अगर खोदते हैं तो वो अशुभ है, ठीक है। मंगलवार के दिन मिट्टी नहीं खोदते हैं। नेक्स्ट बात कर लेते हैं बुधवार। बुधवार के दिन क्या करते हैं? बुधवार के दिन बेटे की माँ सिर नहीं धोती है। जो बेटे की माँ है वो सिर नहीं धोती है। वही बात कर लेते हैं तो अगर सिर धोती है तो वो अशुभ है और बेटे की माँ सिर नहीं धोती है। इसके अलावा बुधवार के दिन कोई भी कार्य शुरू कर सकते हैं, प्रारंभ कर सकते हैं, ये शुभ है, ठीक है। मंगलवार के दिन कोई भी कार्य शुरू किया जाता है तो वो शुभ है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं अपन शनिवार के लिए। शनिवार के लिए अपन शनिवार के दिन बहू को पीहर नहीं भेजते हैं। बहू है उसे शनिवार के दिन पीहर नहीं भेजते हैं। ध्यान रखिएगा, शनिवार के दिन बहू को पीहर नहीं भेजते हैं। और वही बात कर लेते हैं शनिवार के दिन ही अपन नए कार्य का प्रारंभ और समाप्त कर सकते हैं, ठीक है। ध्यान रखिएगा, नए कार्य का प्रारंभ और समाप्त भी उसी दिन कर सकते हैं, ये शुभ है। ध्यान रखिएगा। आगे हम बात कर लेते हैं शनिवार के दिन नए कार्यों का शुभ प्रारंभ या समापन कर सकते हैं, वो शुभ है। और शनिवार के दिन काले वस्त्र पहनना शुभ माना जाता है। ध्यान रखिएगा, काले वस्त्र पहनना शुभ माना जाता है। वही हम बात कर लेते हैं रविवार के लिए।
ठीक है, रविवार के दिन बेटी को ससुराल नहीं भेजते हैं। जो बेटी है उसे ससुराल नहीं भेजते हैं। अगर वो पीहर में बेटी आई हुई है तो उसे ससुराल नहीं भेजते हैं, अगर भेजते हैं तो वो अशुभ माना जाता है। और बात करें हम रविवार के दिन दातुन नहीं करते हैं, ध्यान रखिएगा, दातुन नहीं करते हैं। रविवार के दिन दातुन करना अशुभ माना जाता है, तो दातुन नहीं करते हैं रविवार के दिन। आगे बात कर लेते हैं, रात को जब तारा टूटता है उसे अशुभ माना जाता है। तारा टूटता है उसे अशुभ माना जाता है। और बात कर लेते हैं, जब तारा टूटता है तो नारियल नाम लेने से उसे शुभ माना जाता है। नारियल नाम लेना चाहिए। जब तारा टूटता है वो अशुभ माना जाता है, लेकिन नारियल शब्द बोलते हैं वो एक तरीके से अच्छा माना जाता है। नवरात्र में चील या गरुड़ दिखे तो वो शुभ माना जाता है। ध्यान रखिएगा, नवरात्रों में अगर चील या गरुड़ दिखती है तो आपको शुभ माना जाता है। भगवान श्री विष्णु का वाहन है, भगवान श्री विष्णु है, उनके वाहन है गरुड़। आगे बात करते हैं, कुआं खोदते हैं जब, जब किसान कुआं खोदते हैं तो उस समय बजरंग बली की पूजा करते हैं, यानी कि हनुमान जी की पूजा करके कुआं खोदा जाता है। ध्यान रखिएगा, बजरंग बली की पूजा करके कुआं खोदा जाता है। अगर घर में कबूतरों का निवास है, आए जाए कबूतर, तो ये अशुभ माना जाता है, अशुभ माना जाता है। ठीक है, ध्यान रखिएगा, कबूतर कहाँ निवास करते हैं? जहां लोग नहीं रहते हैं, जहां सुनसान होता है। तो ये माना जाता है जहां कबूतर आते जाते हैं तो कबूतर भगवान से यही दुआ करते हैं तो ये घर खाली हो जाए। ठीक है, आगे हम बात कर लेते हैं, घर में मकड़ी के जाला होना अशुभ माना जाता है। मकड़ी का जाला है, जो मकड़ी का जाला है उसे अशुभ माना जाता है। घर में अगर मकड़ी का जाला है तो वो अशुभ माना जाता है। दोस्तों आगे बात कर लेते हैं, सीढ़ी के नीचे पूजा घर नहीं होता है। सीढ़ी के नीचे पूजा घर नहीं होता है। ध्यान रखिएगा, सीढ़ी के नीचे पूजा घर नहीं होता है। अगर बच्चा बिस्तर में पेशाब करता है, अगर बच्चे बिस्तर में पेशाब करते हैं तो ध्यान रखिएगा पेशाब कर, करते हैं तो वो अशुभ माना जाता है। एक तरीके से रंगी तेज भैरव का दोष माना जाता है, मतलब भेरू जी है उनका दोष माना जाता है। ठीक है, जो रिंगस के भेरू जी हैं एक तरह से भेरू जी का दोष माना जाता है। जो बच्चे बिस्तर में पेशाब करते हैं उन्हें भेरू जी की जात दिलाई जाती है, भेरू जी हैं उनकी जात दिलाई जाती है। ठीक है, आगे बात कर लेते हैं ग्रहण के समय। जब सूर्य ग्रहण होता है उस समय गर्भवती महिलाएं बाहर नहीं निकलती हैं। जो गर्भवती महिलाएं हैं वो बाहर नहीं निकलती हैं, सूर्य और चंद्र ग्रहण होता है तब। ठीक है, सूर्य और चंद्र ग्रहण होता है तब महिलाएं, जो गर्भवती महिलाएं हैं वो बाहर नहीं निकलती हैं। और ध्यान रखिएगा, और इसके अलावा जब भी महिलाएं बाहर निकलती हैं और जो गर्भवती महिलाओं को नारियल दिखाकर, ठीक है, और पालती मारकर बैठती है। नारियल, जो नारियल है, नारियल रख कर और पालती मारकर बैठती है। ध्यान रखिएगा, पालती मारकर बैठती है। ठीक है, आगे बात कर लेते हैं। अगर ये माना जाता है अगर महिलाएं बाहर निकलती हैं और जो पालती मारकर मारकर नहीं बैठती हैं वो बच्चे विकलांग होते हैं। ठीक है, विकलांग होते हैं। ध्यान रखिएगा, अगर नारियल रखकर और पालती मारकर बैठती है तो विकलांग नहीं होते हैं। ध्यान रखिएगा, जब सूर्य ग्रहण होता है तब जो किरणें हैं, पराबैंगनी किरणें हैं, बहुत ज़्यादा हार्मफुल होती है। ध्यान रखिएगा, इस कारण से जो बच्चों को गर्भ में जो बच्चा पल रहा है उसे नुकसान ना हो, इसलिए बाहर नहीं निकलती हैं। इनके अलावा बात करते हैं यात्रा के समय रास्ते में, जब आप यात्रा करते हो तो रास्ते में अगर सूखी लकड़ी, ठीक है, सूखी लकड़ी, ध्यान रखिएगा, और जहरीले जंतु, ठीक है, अगर सूखी लकड़ी, खाली घड़ा, खाली घड़ा है या सन्यासी, ठीक है, सन्यासी बिल्ली, बिल्ली रास्ता काट जाती है और कान फड़फड़ाता हुआ कुत्ता, हुआ कुत्ता अगर आपको मिलता है और छींक आना, ध्यान रखिएगा, छींक आना और जाते हुए टोकना, ये अशुभ माना जाता है। ध्यान रखिएगा, ये अशुभ माना जाता है। लेकिन जब घर के बाहर निकलते हैं, शुभ क्या माना जाता है, जब घर से बाहर निकलते हैं तब गीली लकड़ी, हरिजन है, हरिजन, जल से भरा हुआ घड़ा, जल से भरा हुआ घड़ा, शकुन चिड़ी, बाईं तरफ तीतर, तीतर शुभ माना जाता है। ध्यान रखिएगा, शुभ माना जाता है। इसके अलावा बात कर लेते हैं, जब यात्रा करते हो, ठीक है, उस समय गधे को बाईं ओर टाला जाता है, जो गधा है उसे बाईं ओर टाला जाता है। और जहरीले जंतु होते हैं, जहरीले जंतुओं को दाहिनी तरफ टाला जाता है। ठीक है, अब ध्यान रखिएगा। और बात कर लेते हैं, मंदिर है उसके पीछे से गुजरना या जाना अशुभ माना जाता है। क्या माना जाता है? अशुभ माना जाता है। दोस्तों, इस वीडियो में जो शुभ है और अशुभ के बारे में हमने डिस्कस किया। ये टॉपिक इतना इम्पोर्टेंट तो नहीं है, लेकिन एक बार आप दो से तीन बार इस वीडियो को देख लीजिएगा। अगर इसमें से कोई भी क्वेश्चन पुटअप होता है तो आप इजीली आंसर दे पाओ, इसलिए हमने ये वीडियो बनाया है। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को दोस्तों का शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। जय हिंद, जय भारत।